नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पुना और आप देख रहे हैं अस्तिक हेल्केर आज की वीडियो में हम बताने जा रहे हैं मौनसून में रखने आपको किन बातों का बेहत ध्यान जिससे आप बस सकते हैं किसी भी गंबीर बिमारी से लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी से सब्सक्राइब करें और बैल अगन पर क्लिक करें मौनसून में सर्दी, खासी, सीजनल इंफेक्शन की समस्य बहुत आम होती है लेकिन एक और बड़ी बिमारी है जिसका इस मौसम में होने का खत्रा ज्यादा रहता है लोगों को इस मौसम में हैपिटेटिस A, हैपिटेटिस E, जैसे गंबीर संक्रमण का खत्रा हो सकता है दोस्तों यहां हम आपको बता दे हैपिटैटिस एक लीवर से सम्बंदित इन्फेक्शनल बिमारियों का समू है जो की हैपिटैटिस A, B, C, D और E के रूप में जाना जाता है ये सब हैपिटैटिस के प्रकार है हैपिटैटिस होने पर सबसे पहले लीवर में सूजन हो जाती है जो आगे जाकर लीवर कैंसर का कारण भी हो सकता है इनमें से हैपिटैटिस A, VIRAL INFECTION की वज़ा से होता है जो की गंदे और खराब खानपान की वज़ा से शरीर में फैल जाता है और हैपिटैटिस E, दुशित पानी और दुशित खाना खाने की कारण हो जाता है इसके अलावा, infected जानवरों के मास खाने से भी हैपिटैटिस E और A हो जाता है इस बिमारी की गंभीरता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि दुनिया भर में 36 करोड से जादा लोग हैपिटैटिस के वाइरस से infected है अकेले भारत में 4 करोड लोग इस infection के वाइरस से घिरे हुए है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि हर साल 9 करोड लोग हैपिटैटिस वाइरस के कारण जिन्दगी की जंग हार जाते हैं वैसे आम तोर पे लक्षन बात की दो मेने में ही दिखाई देते हैं जैसे कि मतली, उल्टी होना, हच से जादा ठकान होना, पेट में दर्ध होना, लीवर का बढ़ना, भूक में कमी होना और इसकिन और आखों का पीला पढ़ना जनवरी 2015 से जून 2018 की रिसर्च के मताबिक, 10 लाग सेंपल्स में पानी से होने वाले हैपिटेटिस-E वायरस देश भर में सबसे आम प्रकार है गैस्ट्रोलोजिस्ट के मताबिक, दुशित पानी और खाना खाने से हैपिटेटिस-E और A होने की आशंका बढ़ जाती है सवक्षिता पर दें ध्यान, घर हो, बाहर हो या पर्सनल लेवल पर सब जगह पे आपको सफाई का बेहत ध्यान रखना चाहिए इन सब आततों से आप ऐसे इंफ्रेक्शन से बच सकते हैं फॉलो और सबजियों की सलाथ बनाने से पहले हमें साओधानी बरतनी चाहिए यानि कि उन्हें अच्छे से पहले वाश कर लें, फिर उप्योग मिलाए दोस्तों, बारिश के मौसम में पानी से होने वाली बिमारियों की आशंका जादा होती है इसलिए बहुत जरूरी है कि आप साफ और उबला हुआ पानी पीए है पानी उबालने से पानी में मौजूद सारे बैक्टिरिया मर जाते हैं और कोशिश करिए कि इस मौसम में आप शराब को प्योग ना करें शराब लीवर की समस्याओं को गंभीर कर सकती है बारिश में मौसमी फलो के रस और सूप पर ज़्यादा ध्यान दे दोस्तों साफ सफाई की आदत को अपना कर आप हैपी टेक्टिस से असानी से बच सकते हैं इससे फूड और विंट पाइप से फैलने वाली बिमारियों के बचाव में भी मदद मिलती है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही इसी तरह की हेल्थ रिलेटिव बिमारियों की जानकारी के लिए आप हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको हमारा आज काई वीडियो पसंद आया है तो इसे अभी लाइक करेए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें जब तक के लिए स्वस्त रहें, मस्त रहें, नमस्कार